तो दोसो सफेद कपड़ों की कलर से जथनी दूस्मूनी है इतनी दोस्ती भी है जतनी जल्दी कलर से लग जाते हैं उतनी जल्दी निकलते भी नहीं है और भाई कर दाग दब्बे लग गया तो हम लोगों की कुटाई ताय है तो Hello everyone, आप उत रहे हैं FWSO, भाई, नॉर्मल जो सफेज कलर को कलर करने के लिए, कुछ वाटर बेस कलर का यूज किया जाता है, ठीक है, लेकिन आज की सुर्य में हम लोग दिखने वाले हैं कि क्या होगा, अगर हम लोग अपने किसे सफेज की सर्ट में, ये आयल बेस वाला पेंट जिसका की यूज दावाजों को पेंट करने में, लोहे को पेंट करने में किया जाता है, अगर इसको सबसे परले हम लोग अपने इस सफेग के पहना देख ताकि इस पेंट करना आसान हो तो भाई सफेग की सड के लिए एक लाइक बनता है आज भाई ये बरबाद हो जाएगी तो लाइक जोड़ से करना तो यह दूसरी result है और भाई इसमें तो मेरी photo भी बनी हुई है वैसे कि आपको याद है मेरी photo क्यो बनी हुई है क्या मैंने इसमें कोई video बनाया था अगर आपको याद हो तो comment में बताना तो भाई इस result में हम लोग क्या करने वाले सबसे पहले दोखों मैंने यहां पके पेपर लगा दिया है बीच से और इस पर हम लोग paint करेंगे यह बजर का paint ठीक है केवल सामने के हिस्से में ही paint करेंगे और बस सूखने के लिए छोड़ देंगे और देखेंगे कि सुखने के बाद हमारी टीसर्ट कैसी हो जाती है कि आगे का हिस्सा वाटर प्रूफ हो जा गया है नहीं तो चले फटाक सो सबसे पहले हम लोग इसके आगे के हिस्से को अपने बैजर पैंट से पेंट कर लेते हैं तो दोस्तों टीसर्ट पेंट कौन करता है भाई यो भी जान बूसक है लेकिन मैं कर रहा हूं केस्टिंग के लिए तो यह गया पहला ब्रस टीसर्ट के उपार और भाई देखतें कैसा एफेट आता है और यह तो चली नहीं रहा आप लोग देखो कैसा एफेट आ है तो फोटो के उपार काके देखता हूं यहाँ पर बढ़िया चल रहा है एक नमबर एक नमबर तो भाई फाइनली आगे का हिस्सा पेंट से पेंट हो गया है पता नहीं सुखने के बाद एक टीसर्ट कैसी हो जाएगी मैं जब बिल्कुल भी आ गया नहीं सुखने के बाद कैसे टीसर्ट हो जाएगी और मैं आपको नीचे दिखाता हूं पेपर पेंट पेंट आया हुआ है यह देखो तो इस सुखाने में ही अहए ज्सबाओंगे जाएगी देखते हैं जुखने के बाद हमारी टीसल कैसी लगती है तो फानली यहां पर हमारी इसपरेच पैंट करी ग़िए तीसल सूख गई है तो इस पर अहां प्रड़र का प्रच करेंगे पाहएं के दिखेंगेश घंग इसकी कपड़ी प्रच लुक्त का लिए और यहां पर जो मने बहicação बजल का क्या कृए था वह और सूख गही है इसको इसको भी हम लोग ठीर तरीके से चेक करेंगे, पैनवाएं के पैनवाणी डालके, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग इसे चेक करते हैं, कि इस पर क्या फर्क पड़ा है पैंट के बाद, तो आपको दूसर टीसर टीक ऐसी लगए कमेंट में पताना, बहुत ही बेकाल ना, लेक कि किस तरीके से पैंट इसके उपर पैंट हुआ है, केवल रेसो पर ही पैंट गया है, यह देखो, जिसकी वज़े से जो टीसर ट है यहाँ पे, यह खूलदूरी टैप की हो गई है, एकदम खूलदूरी, अंदर एकदम मुलायम है, लेकिन बाहर एकदम खूलदूरी, कुल अबशूर्ब हो गया, तो waterproof नहीं हुई हमारी की जर्ट, तो आब मैं उस फ्यू पैंट से पैंट करिगे रंगी कीज़ट को पहन के दिखाता हूँ, कैसे मैं उताता हूँ, फाइनलि, यह देखो, तो यह है हमारी से पैंट करिगई की जर्ट, और अगर मैं इसे छू कर दे लगा होली खेल के आया हूँ पास से तो एकड़म भद्धी लग रही है दूसरे लगारी कैसे लगारी कमेंट में बहुत आना किक है अब दूसरी टीसर्ट चेक करते हैं तो जब हमने ब्रस से पेंट किया था तो दिखते हैं क्या टीसर्ट वे वाटरफू हुई है पेंट की अच्छे से तो यह मैंने अच्छे से भीगो दिया ठीक है तो सामने से तो लग रहा है पूरी टीसर्ट भीग गई है लेकिन यह वाटर प्रूफ होई है या नहीं ऐसा करते हैं पीछे से देखते हैं कपड़े के तम मौन सल जाएगा तो दूसरी यह देखो अंदर कहीं पर पनी नहीं आया है के पर जहां पूस का से श् organisation मौन ्जाप है अधर अच्छे देखते हैं वत्रहीं गिंवेघ ऑची अह अधर भिग चुकी है तो सकल सच में हमारे तो डीज़र्ट हमारी काफी हद तक वाटर प्रूफ हो गई कि वह बाहरी पानी रह जाता था अंदर नहीं आया यह वी न बात तो जो पानी लीक हुआ था यहां से लीक हुआ था यह दो यहां पर हलका श्रीकर फटा हुआ है यहीं से पानी इंदर चला के थे थोड़ा बहु मैंने बोरी पैन ली हो यहां पर बहुत मोटा मोटा फील आ रहा है और बिल्कुल लेदर से ऐसा लगा है कि बहुत कुछ मोटा पैने हुआ हूँ बाकी का टीशर्ट तो खाब होई गई है इसे भी निकालके पाफा से सफच कर लेते हैं हाँ तो दोस्तो जब ही मैंने इस प टीशर्ट को और बेस पैंट से पेंट करते हैं तो अब आप यह एक्स्परिमेंट पसंद आए वरी को लाइक करना से करना और जहां को सब्सक्राब कर लगान दबा दें तो बास वीडियो में बस कलार करी हुई टीशर्ट ही